बच्चों, आज हम करेंगे लिखित प्रशनों के उत्तर दीजिए, ठीक है, लिखित प्रशन, बच्चों आपने पाट को अच्छे से पढ़ाएं, समझाएं, अब मैं आपको प्रशन बताऊंगी और आपको इसका सोच कर अच्छे से उत्तर देना है, ठीक है, और इन प्रश प्रश्न को अच्छे से समझना है के लिए करीदा था अगला प्रश्ण है रूबोट कशरीर किसका बना होता है उत्तर रूबोट कर स्वाथ का बना होता है किसे बना होता है इस बात का, किसका इस बात का, रोबोट का शरीर इस बात का बना होता है प्रश्ट गा, रोबोट मनुष्य के आदिशों का पालन कैसे करते हैं रोबोट मनुष्य के आदिशों का पालन कैसे कर पाता है उत्तर रोबोट में मेमोरी सेल होते हैं जो मस्तिश का काम करते हैं रोबोट के अंदर मेमोरी सेल होते हैं जो के मस्तिख यानि की ब्रेन का काम करते हैं इनकी साहिता से ही वे मनुश्य के दिये के आदेशों का पालन करता है मनुश्य जो जो आदेश देता है रोबोट को या अपने अंदर उसे स्टोर कर लेता है उनना आदेशों का पालन करता है रोबोट में मेमोरी सेल होते हैं जो मस्तिश का काम करते हैं इनकी साहता से ही वैं मनुश्य के दिया आदेशों का पालन कर पाता है बच्चों जिस तरह से हम अपने घर में नोकर वगरा रखते हैं तो वो हमारे सारे जैस जो जो हम उने ओडर देते हैं आग्या देते हैं तो हमारी आग्या का पालन करते हैं उसे तरह रबोट को भी जो हम आदेश देते हैं वो क्या है? अमारे आदेशों का पालन करता है, किस वज़ा से करता है? क्योंकि रबोट में मेमोरी सेल होती है, जो क्या है? मस्तिश्क यानि की ब्रेन का काम करता है अगला प्रश्ण है रोबोट देखता सुनता और बोलता कैसे है फिर से सुनेंगे रोबोट देखता सुनता और बोलता कैसे है उत्तर रोबोट के श्रीर में कैमरा माइक्रोफॉन और स्पीकर लगे होते हैं क्या लगे होते हैं कैमरा माइक्रोफॉन और स्पीकर लगे होते ह इने की साहता से वैं देखता, सुनता और बोलता है रबोर्ट के श्रीर में कैमरा, माइक्रोफोन और स्पीकर लगे होते हैं इने की साहता से वैं देखता, सुनता और बोलता है बच्चों आपको यह प्रेशन आच्चे से समझ आ गए होंगे